हेलो दोस्तों, मैं Pia Tripathi आज आप लोगों के सामने फिर से एक नई कहानी लेकर आई हूँ। कहानी का नाम है installment. वैसे तो आप कहानी के नाम से ही समझ सकते हैं कि ये कहानी installment के इर्द गिर्द घूमती है। कभी कभी हमें अपनी ज़िंदगी में कोई दिखावा बड़ा महंगा पड़ जाता है और हम बस उसकी installment ही भरते रह जाते हैं। वैसे हम सब अपने आसपास देख सकते हैं, बल्कि अपनी खुद की ज़िंदगियों में देख सकते हैं कि जहां हमारा काम टू बी एच के से चल सकता है, वहां हम थ्री फोर बी एच के ख़रीदना चाहते हैं। जहां हमारा काम mid size four seater car से चल सकता है, वहां हम सिक्स सीटर बड़ी सी लंबी सी कार ख़रीदना चाहते हैं। वजह show off. मैं सबके लिए नहीं कह रही हूँ ये बात, कुछ लोगों की ज़रूरतें भी होती हैं, लेकिन यहाँ मैं बात कर रही हूँ उन लोगों की जो show off की वजह से क्या क्या करते हैं। हमारी कहानी भी कुछ इस तरह की ही है। तो चलिए हम अब अपनी कहानी में जानते हैं कि चौधरी साहब का दिखावा उन्हें कहाँ लेकर जाता है। तो चलिए अब हम कहानी शुरू करते हैं। कहानी का नाम है installment. कहानी के लेखक हैं Bhagwati charan verma. मैंने चाय का प्याला होठों से लगाया ही था कि अचानक से मुझे मोटर का हॉर्न सुनाई पड़ा। बाहर बरामदे में मैंने निकलकर देखा कि चौधरी विश्वम्भर सहाय अपनी नई कार में बैठे हुए बड़े बेरहमी से इलेक्ट्रिक हॉर्न बजा रहे हैं। मुझे देखते ही वो बोले कि good evening Suresh. <laughs> Good evening Chaudhary साहब, बस अभी चाय पीने ही बैठा था। वैसे बड़े मौके से आए हैं आप। चौधरी विश्वम्भर सहाय गठे बदन के लंबे से युवक थे। उम्र करीब पच्चीस वर्ष रही होगी। चेहरा लंबा और सुंदर, रंग सांवला, बाल बीच से खिंचे हुए और क्रीम और पाउडर की हल्की सी स्पष्टता है। तो चौधरी विश्वम्भर सहाय के पिता चौधरी हर सहाय अवध के छोटे मोटे ताल्लुकेदार थे। चौधरी विश्वम्भर सहाय अपने पिता की एकमात्र संतान थे, लेकिन लड़कर प्रयाग चले आए थे। वो क्या है ना कि पुत्र और पिता के स्वभाव में काफी समता होते हुए भी हल्की हल्की बातों में आपस में गहरा मतभेद रहता था। जहां चौधरी चौधरी हर सहाय और चौधरी विश्वम्भर सहाय शराब में बराबर रुपया खर्च करते थे, लेकिन जहां पिता महुए की ठर्रे की सवा बोतल पी जाते थे, वहां पुत्र विस्की के दो पैगों से ही संतुष्ट हो जाया करते थे। पिता रियासत की कुछ जवान बारिनों और चमारिनों पर दस पंद्रह रुपया महीना खर्च कर दिया करते थे, तो पुत्र नगर की सोसाइटी गर्ल्स की दावत पर और उन्हें खेल तमाशे दिखलाने में दस पंद्रह रुपया खर्च कर दिया करते थे। अच्छा, राजनीति में पिता और पुत्र दोनों को रुचि थी, लेकिन जहां पिता अमन सभा के सभापति थे, वहां पुत्र कभी कभी खद्दर पहनकर कांग्रेस के मंच पर व्याख्यान कर दिया करते थे। परिणाम स्पष्ट था। एक दिन पुत्र ने पिता को बाग में भूसा भरने वाली कोठरी में बंद किया और गांव कभी वापस न लौटने की कसम खाकर शहर की राह पकड़ ली। बारह घंटे गुम रहने के कारण काफी छानबीन करने के बाद चौधरी हरसहाय उस भूसे वाली कोठरी से बरामद किए गए। पुत्र की इस नालायकी पर चौधरी हरसहाय बहुत क्रोधित हुए और गुस्से में उन्होंने अपनी पिस्तौल भी निकाल ली, लेकिन तभी चौधराइन साहिबा ने रोना शुरू कर दिया। अब चौधरी हरसहाय को अपनी पत्नी का शायद अकेले रोना बुरा लगा, इसलिए उन्होंने भी स्वर में स्वर मिलाया और फिर दोनों गले मिल लिए। इधर प्रयाग आकर चौधरी विश्वम्भर सहाय ने सिविल लाइंस में एक छोटी सी कॉटेज किराए पर ले ली। वैसे घर से चलते वक्त काफी रुपया साथ में लाए थे और फिर उनकी माता श्री भी किसी न किसी प्रकार घर का खर्च काट कूट कर उन्हें दो सौ तीन सौ रुपया तो भेज ही दिया करती थी। अब चौधरी विश्वम्भर सहाय अपनी नई कार से उतरे और उन्होंने मुझसे कहा कि यार यार सुरेश, आज शाम तक कैसे भी करके तीन सौ रुपया चाहिए मुझे। अरे शहर की तो गली गली छान डाली, लेकिन कहीं इंतजाम ना हो सका, इसलिए हार कर आखिर में तुम्हारे दरवाज़ा देखना पड़ा। मैं मुस्कुराया और चाय का प्याला चौधरी साहब के सामने बढ़ाते हुए कहा कि बस इतनी सी बात है, अभी लो। फिर कुछ रुककर मैंने उनसे पूछा कि वैसे एक बात तो बताओ, तुम्हें इतने रुपयों की ज़रूरत क्या पड़ी? यार ये ना पूछो। क्यों, कहीं से कोई फरमाइश आई है क्या? अरे नहीं नहीं, अब फरमाइश नहीं है। आ, क्या बताऊं, बस इतना समझो कि फरमाइश नहीं है, बस चाहिए है। उन्होंने कुछ सकपकाते हुए ये बात बोली। मैं ताड़ गया कि दाल में कुछ तो काला है। मैंने उनसे कहा कि देखो चौधरी साहब, ठीक ठीक बतला दो, रुपया मुझसे ही लेना है। यार क्या बताऊं, कार का installment भरना है, बस इतनी सी बात है। एक बात तो बताइए, अरे आपको ये बैठे बैठाए क्या सूझी कि कार खरीद बैठे, और वो भी तब जब आपसे अपने रोज के खर्च ही नहीं चलाए चलते हैं। यार वही तो बात है, अब क्या बताऊं तुम्हें, बस ये समझो कि उस दिन फंस गए। किस दिन? हम्म तो अब जो बात किसी को नहीं बतलाई वो तुम्हें बतलानी ही पड़ गई। तो सुनो, तीन महीने पहले की बात है, भुवन के बड़े भाई आए थे। तो भाई आप सब उनसे मिलने जा रहे थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मिला जाए उनसे। तो उनसे मिलने के लिए मैं सुबह सुबह उनके बंगले पर पहुंच गया। अब जो तांगा लेकर गया था वो बंगले पर पहुंचते ही छोड़ दिया, ये सोचकर कि इतने सारे लोग उनसे मिलने आए हैं तो जल्दी फ्री तो हो नहीं पाऊंगा। और वैसे मेरा अनुमान गलत भी नहीं था, खा पी कर कुछ हम बारह बजे फ्री हुए थे। अब हुआ ये कि मुझे किसी काम से चौक जाना था, तो मैंने भुवन से कहा कि यार आप जाके तांगा मंगवा दो। तो मालूम हुआ कि उसका नौकर बीमार है। मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, बंगले से बाहर निकलकर कोई सवारी ले लेंगे, और ये सोचकर मैं भुवन के बंगले से चल पड़ा। अब यार सुरेश, तुम तो जानते ही हो कि ये बरसात की धूप कितनी कड़ी होती है। अब सुनो, ठीक दोपहर जमीन जल रही थी और मेरी खोपड़ी तो चटकी जा रही थी। अब मैं बंगले से बाहर निकलकर एक पेड़ की छाया के नीचे खड़ा हो गया और किसी तांगे के आने का इंतजार करने लगा। करीब आधे घंटे मैं वहां खड़ा रहा, लेकिन एक खाली तांगा वहां से ना निकला। इंतजार कर करके मेरी तो तबीयत परेशान हो गई। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। अंत में मैंने तय किया कि अगर दस मिनट में कोई तांगा नहीं आता है ना, तो मैं फिर अपनी जान पर खेलकर घर तक का रास्ता पैदल ही नापूंगा। दस मिनट भी हो गए, कोई सवारी नहीं आई। अब जैसा तय किया था मैंने पैदल चलने के लिए अपनी कमर कस ली और मैंने अपना पैर बढ़ाया ही था कि अचानक से इक्के की घड़घड़ाहट सुनाई दी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो एक इक्का चला आ रहा था। सुरेश, मैं तुम्हें बता नहीं सकता, उस इक्के को देखकर मेरी जान में जान आ गई। अरे ये सोचकर तो मेरी आज भी जान में जान आ जाती है।
लेकिन एक मिनट, उस इक्के के बारे में यहाँ कुछ बातें बतला देना बहुत आवश्यक होगा। मेरा ख्याल है कि वो इक्का गदर के पहले बना होगा, क्योंकि इतनी पुरानी लकड़ी की चीज़ मैंने तो पहले कभी नहीं देखी थी। अरे पहिए छोटे छोटे जिन पर लोहे का हाल चढ़ा हुआ था और धुरे से बराबर निकलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन निकल ना पाते थे क्योंकि लोहे की एक एक कील उन्हें रोक रही थी। इक्के की छत बार बार चारों तरफ से हिल डुल कर अपने बुढ़ापे को बयां कर रही थी। और उस इक्के पर एक गद्दा भी बिछा हुआ था जिसके ऊपर का कपड़ा फट गया था और उसकी रुई हवा में उड़कर पूरी दुनिया में घूमने फिरने का सोच रही थी। अभी बात खत्म नहीं हुई है। उस इक्के में जो घोड़ी जुती हुई थी उसकी तो एक एक हड्डी गिनी जा सकती थी, और हमारे इक्केवान वो तो बेचारे सत्तर वर्ष के बुजुर्गवार थे, जिनकी दाढ़ी लंबी और एकदम सफेद, कमर झुकी हुई और मियाँ के दांत नदारत। उनके एक हाथ में चाबुक था तो एक हाथ में घोड़े की रास। और उस समय मियाँ अफीम की पिनक में ऊँघ रहे थे शायद। सुरेश, इतना सब देखने के बाद मेरी तबीयत तो ना हुई कि मैं उस इक्के पर बैठूं, लेकिन वो कहते हैं ना कि मरता क्या ना करता, इसलिए मैं तो चलते इक्के पर ही उचक कर बैठ गया। अब बैठने के बाद घोड़ी ने अंदाज लिया कि इक्के पर कुछ बोझ ज्यादा हो गया है, इसलिए वो विरोध रूप में खड़ी हो गई। अब इक्के के खड़े होने के साथ जो झटका लगा तो हमारे बड़े मियाँ ने भी आंखें खोल दी और एक ही सांस में घोड़ी को माँ बहन की गालियां देते हुए चार पांच चाबुक फटकार गए उस पर। घोड़ी को तो चलना ही पड़ा। फिर उन्होंने मुझे देखा और कहा, बाबूजी सलाम, कहाँ चलना होगा? भाई आ, सीधे ले चलो तुम तो। अब थोड़ी दूर चलने के बाद मैंने देखा कि एक तांगा मेरे दाहिने ओर से आगे बढ़ा। मैंने देखा कि उसमें दो लड़कियां बैठी हुई हैं। उन लड़कियों को तुम भी जानते हो, प्रभा और कमला। ये दोनों जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था ना तो मेरे साथ पढ़ती थी, और इन दिनों इन दोनों से मेरी दोस्ती भी कुछ गहरी हो रही थी। लेकिन सुरेश, उस वक्त तो इन्हें देखते ही मेरे चेहरे का रंग पीला पड़ गया। मुझे ऐसा लगा कि मैं क्या करूं, कहीं कहीं ये मुझे देख ना ले। मैंने तो उनको देखते ही ना अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया, लेकिन बदकिस्मती से उस इक्के पर एक अकेला मैं ही बैठा हुआ था। अरे कोई दूसरी सवारियां होती तो शायद छिप भी जाता।
खैर, तो उनका तांगा तेजी से आगे बढ़ा जा रहा था। अब तांगा तेजी से आगे बढ़ ही रहा था कि अचानक से धीमा हो गया। अब उस समय मैं मैं तो पीछे देख रहा था, बताया ना कि मैंने तो मुंह घुमा लिया था, लेकिन मैंने सोचा कि अब तांगा चाहे लाख धीमा किया जाए लेकिन मेरे इक्के को तो नहीं पा सकता। और ये सोचकर मैंने चैन की सांस ली, लेकिन मेरी चैन की सांसों को मैं चैन से ले भी ना पाया था कि अचानक से उनका तांगा रुक गया और वो दोनों लड़कियां मुझ पर खिलखिलाकर जोर से हंस पड़ी, प्रभा और कमला। सुरेश, तुम तो समझ भी नहीं सकते कि उस वक्त मुझ पर क्या बीती। मेरे मेरे चेहरे का रंग ना लज्जा और क्रोध से बार बार बदल रहा था। कभी कभी तबीयत होती थी कि इस इस इक्के वाले की जान ले लूं, तो कभी अपनी जान लेने की तबीयत होती थी, तो कभी ना उन दोनों का गला घोंट देने की तबीयत होती थी। लेकिन फिर भी मैंने अपना मुंह सामने ना किया तो ना किया। फिर क्या, अरे इतना अपमानित तो मैं जिंदगी में कभी ना हुआ था जैसा कि उस दिन हुआ। लेकिन आ, मैंने भी तय कर लिया कि मैं इन दोनों को दिखला दूंगा कि मेरे पास कार है, और ऐसे मैं अपने आत्मसम्मान पे लगे धब्बे को भी धो दूंगा। और बस उसी शाम जाकर मैंने ये कार खरीद ली। अब रुपया तो पास में था नहीं, इसलिए installment सिस्टम पे ये कार लेनी पड़ी। <laughs> अच्छा, तो ऐसे ये कार आई है। खैर चौधरी साहब, कार तो आपकी आ गई। अरे नहीं यार, ये कार मैं नहीं रख सकता हूँ, अपने खर्च तो चलाना मुश्किल पड़ रहा है। ये कार तो ऊपर से एक एक बला पीछे पड़ गई है मेरे। लेकिन क्या करूं, मजबूर हूं। अरे जिस दिन से ये कार ली है उन दोनों की तो शक्लें ही नहीं दिखाई दी है। आज पूरे दो महीने से दिन रात मैं अपनी इस कार पे चक्कर लगा रहा हूँ, शहर की एक एक गली छान डाली। अरे उनके घर के तो ना जाने कितने चक्कर लगा डाले, लेकिन पता नहीं कहाँ गायब हो गई हैं। मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि एक बार वो मुझे अपनी इस कार पर देख ले। बाबा दो चार दिन बाद ही मैं तो ये कार बेच दूंगा, मैं तो तंग आ चुका हूँ इस कार से। अरे अब क्या, अब तो कहानी सुन ली ना। अरे भाई अब तो installment का पैसा निकाल दो।